गुरीवनिंग, सबको नमस्ते, मैं आज फेस्बुक लाइब में आया हूँ, आप सबको थोड़ा सा इंटरेक्ट करने के लिए, आप से दो तीन चीज़ बात करने के लिए, सबसे पहले आपको मेरा आवाज सुनाई दे रहा है, आप सबको मेरा आवाज सुनाई दे रहा है, ठीक से तो मैं शुरू करता हूँ, आज का इंटरेक्ट्शन, मैं ज्यादा देर नहीं करूंगा, लेकिन आप से दो तीन चीज़ मुझे बात करना था, आपको इन्फरमेशन देना था, सबसे पहले मैं अपने सब बॉरियर्स को जो बहुत कश्ट करके हमारे साथ दिल्ली गए, जिनोंने त्रुपुरा में रहके हमचंग रैली किया, हमारे सपोर्ट में और ग्रीटर तीप्रा लैंड मैं सब को थैंक यू बोलना चाहता हूं, आप लोग बहुत कश्ट करके दिल्ली गए, बहुत लोगों को खाने के लिए प्रॉब्लम हुआ आने के समय, लेकिन मैं आप सब को एक ही बात बोलना चाहता हूं, मुझे सब मालूम है और कौन ने क्या काम किया है, कौन ने क्या बलीदान दिया है, कौन ने क्या सैक्रिफाइस दिया है, और मैं आपको एक वादा कर सकता हूँ कि आपका जो बलीदान है, आपका जो सैक्रिफाइस है जो कश्ट करके आप हमारे साथ दिली गए आने के टाइम ट्रेन में थोड़ा प्रॉब्लम है पानी का, खाने का मैं आप सबको एक ही बात बोना चाहता हूँ आपका जो सैक्रिफाइस है आपका जो बलीदान है अपने दौफा के लिए वो खाली हाथ नहीं जाएगा इसका रिजल्ट हमें एक दिन मिलेगा इसका जो अच्छा काम हम करते हैं लोगों के लिए, हमारे दौफा के इंट्रेस्ट के लिए इसका एक ना एक दिन अच्छा नतीजा निकलेगा क्योंकि उपर में अगवान है गॉड इस देर और वो कभी न कभी हमें कुछ तो देगा क्योंकि हम सच्चाई का फाइट करें मैं अपने तीपरासा वारियर्स को और एक थैंक्यू बोलना चाहता जो त्रुपरा में थे जिन्होंने बाइक रैली किया जिन्हेंने मशाल का हमचांग रैली किया आपने जो किया उसको भी मैं थैंक्यू बोलना चाहता हूँ आप हमारे संग दिल्ली में नहीं थे लेकिन आपका जो एक्टिविटीज था हम सब देख रहे थैं मैं खुद देख रहा था और मैं आपको थेंक्यू बोलना चाहता हूँ क्योंकि आप जमीन में फॉट कर रहे हैं आप हमारे साथ हैं आपने कभी भी नहीं पूछा है कि हमको क्या मिलेगा आपने या जो सुपोर्ट किया है क्योंकि आपको लगता है कि अगर थनसा है अगर एकता है तो हमारे लोगों को कुछ मिलेगा मैं दो-तीन लीटर्स को और एक चीज बोलना चाहता था कि सिर्फ दो मेहना बाकी हैं और अगर हम लोग एक रहेंगे तो कुछ मिलेगा अगर हम लोग अलग अवाज में अपने ही अहंकार के लिए अपने ही इगो के लिए अपने ही बारे सोचेंगे तो मैं आपको एक बात बोलता हूँ 75 साल से कुछ नहीं मिला आने वाले 75 दिन में भी अगर आपने थांसा को तोड़ा तो मैं आपको बोल रहा हूँ, बाद में आप रिग्रेट करेंगे, बाद में आपको लगे का हाँ, मुझे मैंने गलत काम किया, तो लालच का कोई अंत नहीं होता है, लेकिन अगर आपको कुछ चाहिए तो पहले अपने परिवार को दो, पहले अपने गाउं को दो, कामी को पहले अपने शेहर को दो पहले अपने राज्य को दो जब राज्य डवलप करेगा जब आपका गाउं उन्नती करेगा जब आपका परिवार उन्नती करेगा तभी आपका उन्नती होगा लेकिन अगर आपको लगता है कि सबसे पहले मैं खाऊंगा सबसे पहले मुझे कुछ च थांसा नहीं था, कुछ मिला हमें, नहीं न, तो सोचो आप, दूसरा पॉइंट है, आप बहुत लोग मुझसे पूछ रहे हैं कि क्या करना है आगे, मैं आपको बोल रहा हूँ कि आपको आने वाले दिन में एक दूसरे से बात करना है, आपको एक बात समझना है, ये बुबा के लिए चाहिए, नहीं, मैंने अपने मा को, मैंने अपने पिताजी के आत्मा को, मैंने अपने तीपरासा, अपने बुमा को जो गरीब है, जो भूका है, जो गाउं में रहता है, जो उमीद करता है, कि बुबागरा कुछ करेगा हमारे तीपरासा के लिए इस बार, मैं उन के लिए उनका आवाज बनके फाइट कर रहा हूँ अपने लिए अगर फाइट करना होगा तो आसान से बहुत चीज मिल सकता है लेकिन वो नहीं है अब लक्षा अभी लक्षा है कि हम सब एक रहें एक रहना चाहिए कि नहीं बहुत लोग आके मुझे कहते है कि यह जमातिय एरिया है यह देबर्मा एरिया है यह रियांग एरिया है यह कॉलोई एरिया है यह उच्चोई है यह रूपिनी है यह दारलॉंग है यह चाक्मा है मैं आपको बोल रहा हूँ यह सब तिप्रसा एरिया है और हमारे अगिन साजिश हो रहा है हमको तोरने का एक पूरा प्लानिंग बन रहा है, सबको लगता है कि हम तूट जाएंगे, लेकिन अगर आपका प्यार है, आपका विश्वास है, तो हिंदुस्तान में कोई पावर नहीं है, जो हमें तोड सके, हमें एक आवास में अपने लोगों के लिए बात करना है, हमें एक आवास मे आगे बढ़ना है, पिछले दिन में मैंने बहुत लोगों को हेल्प किया, मैंने कभी नहीं देखा कौन मंगाली है, कौन मनीपूरी है, कौई हिंदू है, कौन मुसलिम है, कौन चाक्मा है, कौन तुरिपुरा है, कौन रियांग है, कौन कोई भी है, मैंने क्यू हेल्प किय हमारा दिल बड़ा होना चाहिए, हमें जो भी करना है शांती से करना चाहिए, कहीं में जगड़ा नहीं होना चाहिए न्यूस्पेपर में सब लोग लिखते हैं कि अगर तिप्रा मौथा आएगा तो वाइलेंस होगा, जन जाती आएगा तो वाइलेंस होगा हम जन जाती को भी सबको दिखाना है कि हम violence का रास्ता नहीं चाहते हैं हमको शांती चाहिए हमको development चाहिए जो लोग बंदुक के आवाज में जो लोग violence से अपना बात रखते हैं उसमें असल में दम नहीं है हम एक community है जिसका civilization है जो भी रखना है शांती से अपना बात रखो किसी को धमका के, धरा के, दबा के बात करने से आप एक चीज़ सब को दिखाते हो कि असल में कमजोर आप ठीक बोल रहा हूं और हाँ, हिंदू, मुस्लिम, ख्रिश्चिन ये सब अंदर का बात है, घर का बात है इसमें आप पॉलिटिक्स मत करो ये पॉलिटिक्स से किसी को कुछ नहीं मिलते है अगर आज त्रिपुरा में एक हिंदू भूका है तो मुसल्मान भी भूका है एक क्रिश्चिन भी भूका है अगर किसी को नौकरी चाहिए तो वो सिर्फ हिंदू नहीं सिर्फ Christian नहीं, मुसल्मान को भी चाहिए अगर किसी को नौकरी चाहिए तो ये हम सब को चाहिए अगर कोई बिमार होता है, डॉक्टर के पास जाता है तो डॉक्टर किसी का धर्म नहीं पूछता, किसी का जात नहीं पूछता डॉक्टर डॉक्टर होता है तो हमें भी इससे आगे बढ़ना है मैं अपने सिध्धान्त में, अपनी आइडियोलजी में मैं कॉंप्रिमाइस नहीं करूगा करना भी नहीं यहां तक पहुचा हूँ आपके प्यार से यहां तक आया हूँ आपके आशिरवाद से यहां तक मैं पहुचा हूँ आपके प्यार और आपके आशिरवाद से किसी के पैसे से नहीं तो मैं आज आपका प्यार, आपका आशिरवाद को छोड़ कर थोड़ा सा पैसा पद लेकर मैं अपने लोगों के साथ गद्दारी नहीं कर सकता हूँ आपका कोई सवाल हो तो आप मुझसे पूछे लेकिन मैं आपको एक बात बोलगा आने वाले एक दो महने में हमको पॉलिटिक्स कम करना है हमको थांसा ज्यादा लाना है त्रिंग आएगा त्रिंग में एक साथ बैठिये मद सोचिक कौन क्रिशिन है कौन हिंदू है इसके बाद क्रिस्मिस आएगा मद देखिये कौन क्रिशिन है कौन हिंदू है कौन बुद्धिस्ट है नया साल हम सबका नया साल है एक संग बनाएगे बिंगॉली हो तीपरासा हो कोई भी हो एक साथ बनाएंगे मैं अपने बेंगोली इसको भी बोलना चाहता हूँ मैं ने देखा है कि आप बहुत अच्छे लोग है हमारे तिप्रासा भी बहुत अच्छे लोग है प्रॉब्लम क्या है जब मैं साज बात बोलू हमारे नेता लोग खरा रहे हमारा नेता लोग ने दोनों को बंगाली का नेता ने बिंगोली को तिप्रासा का नेता ने तिप्रासा को गरीब रखा है एक दूसरे से लड़ाया है क्योंकि अगर आज हम हमारे पास पैसा आ जाए न आज अगर दिंगौली या तिप्रासा के पास नौकरी आ जाए न या हमें हमारे बच्चे को शिक्षा मिल जाए न तो कोई नेता के पीछे भागेगा ने कोई एक सोर रुपे लेकर पूरा दिन जंडा उठा कर स्लोगन नहीं करेगा कोई नेता को अपना भगवान नहीं बुलाएगा इसके लिए हमारे नेता लोग भी हमें गरीब रखते हैं हमें पीछे रखते हैं क्योंकि ये उनका बिजनिस है मैं चाहता हूँ कि सबका डिवलप्मेंट हो मैं चाहता हूँ कि अच्छे स्कूल आए अच्छे कॉलेजिस आए मैं चाहता हूँ कि एक अच्छा सिस्टम बने जहां कि एक यूद अगर उनको नौकरी चाहिए तो तुरुप्रा से बाहर नहीं जाए टोरिजम बने स्किल बिल्डिंग हो लेकिन मैंने क्या देखा है प्रॉमिसेज सब लोग वादा करते हैं सब लोग प्रॉमिसेज करते हैं इलेक्षिन के पहले ये होगा वो होगा आज भी गाउं में अगर जोर से बारिश आ जाए तो चार-चार दिन तक बिजली नहीं आता है बिजली का खंबा है लेकिन उसमें करन्ट नहीं है आज भी स्कूल आप जो भी प्रॉमिस कर लो स्कूल के बारे टीचर अच्छे हैं लेकिन टीचर को सैलरी टाइम में नहीं मिलता है टीचर को एक जगा से दुस्रे जगा जाना पड़ता है डॉक्टर बहुत अच्छे, उनको मरीश को ट्रीट करना है लेकिन डॉक्टर कब तक करे जब हस्पीटल में, प्रामरी हेल्ट सेंटर में एक्स्री मशीन काम नहीं कर रहा, एक्विपिप्मेंट्स नहीं है दवाई लिखते हैं लेकिन दवाई डिस्पेंसरी में नहीं मिलता है मैं थोड़े दिन पहले CBSE के पास गया था अपने exams के लिए कॉक पर अप इन रोमेन स्क्रिप्ट के लिए मुझे अजीब लगता है कि सब लोग बोलते हैं कि नहीं आपको English script में allow नहीं किया जाएगा ये मंतरी लोग ये MLA लोग अपने बच्चे को Holy Cross में भेजते हैं ये मंतरी ये MLA लोग अपने परिवार के बच्चे लोगों को Holy Cross, Don Boss को English Medium School में भेजते हैं लेकिन इनका सोचना है कि हमारा जो बच्चा है कोई भी हो, Bengali हो, Tribal हो, Manipuri हो, कोई भी हो उनको Bengali Medium School में पढ़ना चाहिए क्यों? हमारा बच्चा को कल क्या Engineer नहीं पढ़ना है हमारा बच्चा को कल English नहीं बोलना है हमारा बच्चा को कल अच्छा नौकरी नहीं मिलना है प्राइविट सेक्टर में हो या पपलिक सेक्टर में हो यह क्यों है? क्यों थुरूप्रा दूसरे स्टेट से पीछे हैiku क्योंकि हमारे education system में मिलना हुआ है थुरूप्रा में investment क्यों नहीं होता है? यह kesanा हमारे लोग हम जोग स्कूल से ही वान्चित है थोड़े दिन पहले हेल्थ केर के बारे मैं बोल रहा हूँ हॉस्पिटल में अगर आज कोई बिमार है उनको वेलोर जाना पड़ता है कलकत्ता जाना पड़ता है दिल्ली जाना पड़ता है चन्नाई जाना पड़ता है गौहाटी जाना पड़ता है क्यों हमारे लोग, क्यों हमारे लोगों को तुरुपरा में अच्छा ट्रीच्पन नहीं दोता है कुछ तो वज़ा होगा, पैसे का कमी है, सब लोग बोलते हैं कि पैसा तो आ रहा है तो पैसा आ रहा है, तो कहां जा रहा है, किन के पास जा रहा है किसके pocket में जा रहा है क्योंकि मुझे नहीं लगता कि ये पैसा हमारे लोगों के पास जा रहा है ये सब सवाल है मैं बोलूँगा कि solution मेरे पास solution आपके पास solution आपके पास है क्योंकि मैं चाहता हूँ कि अच्छे लोग आप system के अंदर आए ये system न हमें नीचे रखने के लिए बनाया गिए ये system को बदलना है और अगर system को बदलना है then I need good people not just tiprasa good people, Bengalis tiprasas, Hindu Muslim, Buddhist, Christians I need good people, I need good humans, I need good Indians मैंने भी बहुत सीका है पिछले 18 महने में जो मैं सोचता था मेरा सोच में भी बहुत परिवर्तन आया है एक व्यक्ति को हमेशा समय के साथ चलना चाहिए और जहां में गलती होता है स्विकार करना चाहिए और आगे बढ़ना चाहिए और मुझे लगता है कि हमारा जो solution है वो तभी होगा जब हम शांती से अपना बात रखेंगे compromise नहीं करेंगे लेकिन शांती से रखेंगे और किसी को लगता है कि अगर violence से गुंडागर्दी से बंदूप उठाकर अगर अपना बात रखना है तो भाईया आपने पहले रखा है कुछ मिला कुछ मिला नहीं हिंदूस्तान में जो भी कुछ किसी को मिलता है वो मिलता है यह गांधी का देश है गांधी ने अंग्रेश को बंदूप से नहीं अपने असूलू से हराया यह देश यह राज्य मैं अगर आपना बात रखना है तो शांती से रखो यह डिसेंबर का मेहना है त्रिंग है त्रिंग के बाद क्रिस्मस है क्रिस्मस के बाद नहा साल है पॉजिटिव बनो और जो लोग थोड़ा सा पैसा फेक कर यही पैसा जो आपको फेक रहे हैं आज यही पैसा यह बादने फिर से उठाएंगे यही नेतालोग कॉंट्रैक्टर से उठाएंगे बिजनेसमेन से उठाएंगे यह पैसा यह आपका पैसा है लेकिन आज आज आपको थोड़ा सा देकर बाद में यही आपके घर में आपके गाउं में आपका रास्ता ठीक से नहीं बनेगा आपके स्कूल ठीक से नहीं बनेगा क्योंकि आज जो ये पैसा खर्च कर रहे हैं ये वापस रिकवर करेंगे आप ही के गाउं से आप ही के एरिया से So please think I appeal to all of you थोड़ा सा सोचे भविश्य में क्या करना है मैं आप सब को बहुत प्यार करता हूँ I love all of you all I love all of you all And I want to spread the message of love I want to spread the message of brotherhood Of unity, thansa And yes आपको एक leader मिला है जो compromise नहीं करेगा सब बोलते हैं कि आपको शक्ती कहां से आता है मुझे शक्ती आपके प्यार आपके आशिरवात से आता है और मैं आने वाले दिन में अपने लाइन में चलूँ अगर आपको लगता है कि मैं सही सत्य के रास्ते में हो तो आप मुझे सपोर्ट करेंगे और अगर आपको लगता है कि जो सिस्टम पहले से चल रहा था उसी को चलना चाहिए तब आप खुदी जानते हैं कि आने वाले दिन में क्या होगा ये बोलकर I want to thank everyone of you दो तीन चीज और पॉइंट था मैं आने वाले दिन में अपने लोयर से मेरे आज ही बात हुआ 10,323 टीचर्स का केस इसी महना फाइल होगा लोयर्स बिजी थे चीफ जस्टिस का चेंज हुआ था लेकिन इसी महने हम लोग केस फाइल करेंगे मैं कल ही फोन करूँगा टीचर्स को जो अफेक्टिड है कि आने वाले दिन में जल से जल क्रिस्मस से पहले हमें क्या करना चाहिए दूसरा बात है CBSE exams जो होगा हमने चेर परस्ट को कहा है कि कॉक बरॉक रोमन स्क्रिप्ट में होना चाहिए वरना हमारे चात्रे लोग फेल होंगे ये हमारा सेंटिमेंट है एक option दीजिए कि कौन से language में हम अपियर करें लेकिन बिना option का अगर आप हमें chance देंगे तो बहुत problem होगा election का season है सब parties आएंगे सब media कुछ बोलेगा मैंने थोड़े दिन पहले ONGC के बारे सुना है मैं आपको बोल रहा हूँ जिसने ये कहानी लिखा है आप एक दो दिन वेट कर लीजे मैं press conference करूँगा और दूद का दूद पानी का पानी करूँगा ONGC NGO को जो अगर तला में है जिसका connection है उनको आप प्रोग्राम के लिए पैसा देते हो कुमार सानू का musical program होगा उसके लिए आप पैसा दोगे ONGC या गेल या दूसरे company कोई अगर तला या कोई कही में कुछ football program हो तो उसके लिए पैसा दोगे लेकिन ADC area जहां से आप हमारा exploration करते हो अगर मैंने बोला कि एक school में थोड़ा सा कुर्सी, table, bench दे दो या tin दे दो वो नहीं दोगे अगर हम बोलते हैं कि यहां में ambulance के लिए थोड़ा सा hospital के लिए कुछ x-ray machine दे दो वो नहीं दोगे लेकिन आप कुमार सानू के night के लिए NGO को या कोई मंतरी के रिष्टिदार के NGO को आप पैसा दोगे मैं जानता हूँ क्या चल रहा था और आज जब मैं हम लोग आ गए हैं और मैंने कहा है कि गाउवाले के permission के बिना आप कुछ नहीं कर सकते हो तो आपको थोड़ा सा थोड़ा सा तकलीफ होता है आप पहले हमारे तिप्रसा का तकलीफ को देखिए आपने हमारे एरिया से बहुत लिया है आज हम कोई जो मांग रहे हैं किसी का खेरात का नहीं मांग रहे हैं अपना अधिकार का मांग रहे हैं और जो हम मांग रहे हैं अगर आपको लगता है वो एक्स्टॉर्शन है तो आप कॉर्ट में हमारा defamation मानहाना का केस सुन दीजिए क्योंकि आप समझते हैं कि आप हमारे एक तीपरासा जंगल में रहेगा और आप शेहर में पैसा बाटोगे गैस हमारे एरिया से निकलता है लेकिन CSR काम शेहर में होता है ये अन्याई है ये अन्याई को मैं होने नहीं दूँगा आप धमकाईए आप मीडिया को लिखकर कुछ भी लिखवा दीजिए कुछ फरक नहीं पड़ता है मैं सच्चाई के रास्ते में हम सच्चाई का रास्ता से काम करते हैं और हमारे पास साब लीगल डॉक्यूमेंट्स है मैं आने वाले दिन में आपको भी समझाऊंगा प्यार से समझाऊंगा प्यार से समझ लो और ना पब्लिक सब जागती है और पब्लिक आसानी से आपको माफ भी नहीं करें यह बोलकर I want to tell all of you all शांती रखो, प्यार से रहो बिंगॉली, टिप्रासाज, हिंदू, मुस्लिम, क्रिस्टिन, बुदिस I love all of you all यह समय है, यह सीजन है प्यार बाटने का, एकता लाने का और please, जो लोग नफरत का राजनीती करते हैं जो लोग राजनीती करते हैं जिससे आपको नफरत पहला जाएगा दोनों तरफ से गलत लोग हैं मैं नहीं बोलूँगा कि सिर्व एक तरफ से, दोनों तरफ से उन जैसे लोगों को समझो उन्होंने त्रुपरा को भरबाद किया है वैसे लोगों को अब आप छोड़ो जो ड्रक्स का राजनीती करते हैं जो इलीगल एक्टिविटीज करते हैं उन्हों लोगों को आप छोड़िए और एक आने वाला त्रुपरा को डेवलाप कीजिए जहां में हम सब आगे बढ़ेगे बेलाई बेलाई नो हामबाई खुलूंखा धन्यवाद तीपरा सा आइक लग्थों त्रुपरा आइक लग्थों तीपरा मता आइक लग्थों No compromise on our demands हामबाई